गुरुवार को दूसरी बार नायब सिंह सैनी ने हरियाणा के मुख्यमंत्री पद की शपथ ली और उन्हीं के साथ हरियाणा के मंत्रिमंडल के लिए तेरह विधायकों ने शपथ ली। शपथ के तीन दिन बाद ही मंत्रियों के विभागों का बंटवारा भी हो गया। गुरुवार को शपथ ग्रहण समारोह के साथ हरियाणा कैबिनेट में संभावित चौदह मंत्रियों की घोषणा हुई, जिसके बाद अब गृह और वित्त, उद्योग और पर्यावरण समेत सारे मंत्री पदों का बंटवारा हो चुका है। ऐसे में देखना यह है कि जो नए चेहरे पार्टी में अभी-अभी शामिल हुए, उनको कई बड़े मंत्रालय दिए गए हैं। हरियाणा मंत्रिमंडल की जो लिस्ट जारी हुई है, अगर उसे देखें तो इस बार की सैनी कैबिनेट में दो महिलाओं को भी शामिल किया गया है। साथ ही विभागों के बंटवारे में इस बार कुछ नया देखने को मिला है। बीजेपी के दिग्गज नेता और अंबाला कैंट से सात बार के विधायक अनिल विज के हाथों से एक बड़ा मंत्रालय फिर निकल चुका है। आइए पहले नजर डालते हैं मंत्रिमंडल की लिस्ट पर। तो इस बार के सैनी कैबिनेट में अनिल विज, कृष्णलाल पवार, राव नरबीर सिंह, Vipul Goel, अरविंद कुमार शर्मा, shyam singh rana, रणबीर गंगवा, कृष्ण कुमार समेत श्रुति चौधरी, आरती राव, राजेश नागर और गौरव गौतम को विभागों का बंटवारा किया गया है। वहीं इस बार के सैनी कैबिनेट में अनिल विज, कृष्णलाल पवार, राव नरबीर सिंह जैसे छह पुराने मंत्रियों को भी देखा जा सकता है। तो वहीं राजेश नागर, श्रुति चौधरी, आरती राव जैसे सात नए चेहरे भी हैं। इन्हीं में से कुछ मंत्री ऐसे भी हैं जो इस विधानसभा के पहले कांग्रेस छोड़ के भाजपा में आए और उन्हें विधायकी के साथ ही मंत्री पद भी दे दिया गया और बड़े विभाग भी सौंपे गए। अब आइए देखते हैं कि किसे कौन सा विभाग मिला है। तो सबसे पहले आते हैं प्रदेश के मुख्यमंत्री नायब सिंह सैनी पे। इसी साल मनोहर लाल खट्टर ने हरियाणा के मुख्यमंत्री पद से इस्तीफा दिया, जिसके बाद नायब सिंह सैनी को प्रदेश का मुख्यमंत्री बनाया गया। जब वो पहली बार मंत्री बने तो उनके पास कुल चौदह मंत्रालय थे, जिनमें से गृह मंत्रालय भी था, जो कि अनिल विज के हाथों से तब चला गया जब खट्टर कैबिनेट ने इस्तीफा दिया। और जब सैनी सरकार बनी तो वो इतना ही नाराज दिखे कि उनके पास कोई मंत्रालय नहीं आया। वही गृह मंत्रालय दूसरी नायब सैनी सरकार में भी सीएम सैनी के हाथ में ही है। इसके अलावा अपने दूसरे बार की सरकार में सैनी के पास तेरह विभाग है, जिसमें गृह विभाग के साथ ही वित्त जैसे महत्वपूर्ण विभागों को भी उन्होंने अपने पास ही रखा है। साथ ही सीआईडी, लॉ एंड लेजिस्लेटिव विभाग, आयकर जैसे मंत्रालय उन्होंने अपने पास रख लिए हैं। ऐसे में अगर सीएम सैनी की बात करें तो नायब सिंह सैनी का विधानसभा क्षेत्र नारायणगढ़ रह चुका है और कुरुक्षेत्र से वो सांसद भी रह चुके हैं। वो इस बार का विधानसभा चुनाव लाडवा से नहीं लड़ना चाहते थे, पर पार्टी हाईकमान की बात मान के उन्होंने ये चुनाव वहां से लड़ा और जीत भी हासिल की और बीजेपी से कांग्रेस में गए मेवा सिंह को हराया। वहीं अगर हरियाणा की बीजेपी के दूसरे सबसे वरिष्ठ नेता की बात करें तो वो अनिल विज है और शायद इस बार भी अनिल विज को सैनी मंत्रालय में वो सम्मान प्राप्त नहीं हुआ जो उन्हें खट्टर सरकार में मिलता आया है। खट्टर सरकार के समय वो गृह मंत्री हुआ करते थे, पर सैनी सरकार के आते ही वो ऊर्जा, परिवहन और श्रम मंत्रालय जैसे विभाग संभालने लगे हैं।
कहाँ तो वो विधानसभा चुनावों के वक्त मुख्यमंत्री पद की दावेदारी कर रहे थे और कहाँ तो उन्हें ऊर्जा और श्रम जैसे मंत्रालय दे दिए गए। अंबाला कैंट से सात बार के विधायक रहे अनिल विज प्रदेश में बीजेपी का सबसे पुराना चेहरा है। ऐसे में शायद उन्हें कुछ ज्यादा जिम्मेदारियां दी जानी चाहिए थी, क्योंकि खट्टर सरकार में जब वो मंत्री थे तो वो स्वास्थ्य, विज्ञान, चुनाव विभाग के साथ ही राज्य गृह मंत्रालय भी संभालते थे। तो सैनी सरकार में उनकी इतनी अनदेखी क्यों हो रही है? अब आते हैं कृष्णलाल पंवार पे। तो इसराना से जीत दर्ज करवा के सैनी मंत्रिमंडल में शामिल हुए कृष्णलाल पंवार को पंचायत विकास और माइनिंग जैसे मंत्रालय सौंपे गए हैं, जबकि खट्टर सरकार में उन्हें जेल और ट्रांसपोर्ट जैसे मंत्रालय दिए जाते थे। अगर राव नरबीर सिंह की बात हो तो उन्होंने इस बार के विधानसभा चुनाव में बादशाहपुर की सीट को हॉट सीट बना रखा था और वहां से एक लाख पैंतालीस हजार वोटों से ज्यादा पाकर उन्होंने अपनी जीत दर्ज की। खट्टर सरकार के कैबिनेट के दौरान राव नरबीर को पीडब्ल्यूडी जैसी महत्वपूर्ण जिम्मेदारियां मिलती थी, पर सैनी सरकार में उन्हें सैनिक और अर्धसैनिक, विदेशी सहयोग जैसे मंत्रालय ही दिए गए हैं। वहीं Mahipal Dhanda को भी इस बार विभाग सौंपा गया है। उन्हें शिक्षा और संसदीय मामले का विभाग सौंपा गया है, जबकि पानीपत ग्रामीण क्षेत्र से ये विधायक पिछली बार सैनी सरकार में सिर्फ एक मंत्री ही था। बात अगर Vipul Goel की हो तो खट्टर सरकार में इंडस्ट्रीज एंड कॉमर्स और पर्यावरण विभाग के मंत्री हुआ करते थे वो। सैनी सरकार में राजस्व एवं आपदा प्रबंधन, शहरी स्थानीय निकाय, नागरिक उड्डयन मंत्रालय वो संभाल रहे हैं। अब आते हैं कृष्ण कुमार बेदी पर। वो खट्टर सरकार में अनुसूचित जाति और पिछड़ा वर्ग कल्याण विभाग और सामाजिक न्याय और अधिकारिता विभाग संभालते थे। तो इस बार सैनी सरकार में भी उन्हें इन्हीं विभागों के साथ अंत्योदय सेवा विभाग भी संभालने को मिला है। ऐसे में जो नए चेहरे आए हैं, अगर उनकी बात करें तो कांग्रेस से बीजेपी में शामिल हुई श्रुति चौधरी को महिला एवं बाल कल्याण विभाग के साथ ही सिंचाई एवं जल विभाग भी दिया गया है। कभी खट्टर सरकार में यह मंत्रालय कविता जैन और ओपी धनखड़ के पास हुआ करता था। इस बार के विधानसभा चुनावों में बीजेपी ने कविता को दरकिनार कर दिया और धनखड़ को इस विधानसभा में कांग्रेस के सामने मुंह की कहानी पड़ी थी। आरती राव की बात करें तो उन्हें पूरा का पूरा स्वास्थ्य विभाग ही पकड़ा दिया गया है, जिसे कभी अनिल विज चलाते थे। अपनी मां का हाथ थामे कांग्रेस से बीजेपी में वो जैसे ही आई तो उन्होंने आते ही बीजेपी को उस अटेली सीट से जीत दिलाई जहां बीजेपी कभी जीत नहीं पाई। इसके एवज में उन्हें सैनी सरकार में सबसे बड़ा मंत्रालय सौंप दिया गया। वहीं कृषि विभाग shyam singh rana को दिया गया है तो पीडब्ल्यूडी मंत्रालय Ranbir Singh Gangwa को दिया गया है। ऐसे में सवाल ये उठता है कि जो दिग्गज नेता खट्टर सरकार में सबसे बड़ा मंत्रालय संभालते थे, उन्हें क्यों छोटे मंत्रालय सौंपे गए हैं? यह सवाल ये भी है कि खुद सीएम ने गृह, वित्त, आयकर जैसे बड़े विभाग अपने पास ही क्यों रख लिए। इसी के साथ सवाल ये भी उठता है कि जो लोग पहली बार चुनाव लड़ रहे थे या वो लोग जो दूसरी पार्टी से बीजेपी में आए तो उनको बड़े मंत्रालय क्यों सौंपे गए हैं। देश और दुनिया की बाकी तमाम खबरों के लिए देखते रहे द न्यूज़ 15। नमस्कार।